दोस्तों, अगर आप Rishabh Pant को खतरनाक खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, मैन ऑफ the match के अवार्ड से नवाजे जाने के बाद Rishabh Pant ने महेंद्र सिंह Dhoni को लेकर किया बहुत ही बड़ा खुलासा, जिसे सुनकर आप भी महेंद्र सिंह Dhoni को ठोकेंगे सलाम। और आखिरकार Rishabh Pant ने मुकाबला समाप्त होने के बाद महेंद्र सिंह Dhoni को लेकर क्या खुलासे कर दिए और क्या बयान दिया, ये आपको आगे हम वीडियो में बताएंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि महेंद्र सिंह Dhoni और Rishabh Pant में कौन है बेहतर विकेटकीपर बल्लेबाज? इस बात का जवाब हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, इंग्लैंड के खिलाफ खेले गए अंतिम वनडे मुकाबले से पहले कप्तान रोहित शर्मा ने ओल्ड ट्रैफर्ड के स्टेडियम में टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और विरोधी टीम को 45.5 ओवर में 259 रन पर ऑल आउट कर दिया, जिसमें भारतीय टीम की तरफ से हार्दिक पांड्या ने सर्वाधिक 4 विकेट लिए, तो वहीं यजुवेंद्र चहल ने 3 और मोहम्मद सिराज ने 2 विकेट हासिल किए और रविंद्र जडेजा ने 1 विकेट हासिल किया। इसके बाद जब भारतीय टीम बल्लेबाजी करने के लिए उतरी तो भारतीय टीम की शुरुआत बहुत ही ज्यादा बेकार हुई, जहां भारतीय टीम की तरफ से शिखर धवन तीसरे ही ओवर में 1 रन बनाकर आउट हुए और इसके बाद कप्तान रोहित शर्मा भी 17 रन बनाकर जल्द ही पवेलियन को लौट गए। और इसके बाद विराट कोहली भी एक बार फिर से फेल हो गए और 17 रन बनाकर पवेलियन लौट गए और तीनों के तीनों खिलाड़ियों को टॉपली ने आउट कर दिया, जिसके बाद सूर्य कुमार यादव भी 16 रन बनाकर आउट हो गए। लेकिन इसके बाद हार्दिक पांड्या ने 71 रन की महत्वपूर्ण अर्धशतकीय पारी खेली, तो वहीं Rishabh Pant ने अपनी 125 रन की मैच जिताऊ शतकीय पारी खेली और भारतीय टीम को 42.1 ओवर में 5 विकेट से शानदार जीत दिला दी और 2-1 से इंग्लैंड को उसी की धरती पर हरा दिया। और इसी बीच Rishabh Pant ने मैन ऑफ the match के अवार्ड लेने के बाद महेंद्र सिंह Dhoni को लेकर हैरान कर देने वाला बयान दिया, जिसमें उन्होंने कहा कि आज मैंने जो कुछ भी किया है, आज मैं जो कुछ भी हूं, सबके पीछे महेंद्र सिंह Dhoni का हाथ है, क्योंकि वो मेरे गुरु हैं और मैं उनको अपना आदर्श मानता हूं और उन्होंने ही मुझे यहां तक बेहतर प्रदर्शन करने का नजरिया दिया है और उनके दम पर ही मैं यहां तक पहुंच पाया हूं। क्योंकि जब जब मुझे बहुत ही ज्यादा दबाव महसूस होता था तो मैं महेंद्र सिंह Dhoni के पास जाकर उनसे बातचीत करता था, तो वो मुझे हर चीज की सलाह देते थे और उन्होंने मुझे उनकी जगह पर रिप्लेसमेंट के तौर पर तैयार किया है, बल्कि उन्होंने अपने घर का सदस्य समझकर मुझे तैयार किया और उन्होंने मुझे भारतीय टीम के लायक बना दिया। क्योंकि मुझे बिल्कुल भी विश्वास नहीं था कि मैं इतनी जल्दी भारतीय टीम में वापस आ सकता हूं, लेकिन महेंद्र सिंह Dhoni की कारण ही ये संभव हो पाया, क्योंकि महेंद्र सिंह Dhoni जैसे खिलाड़ी किसी भी क्रिकेट टीम को मिल जाए तो उस क्रिकेट टीम की पूरी की पूरी टीम ही बदल सकती है, क्योंकि महेंद्र सिंह Dhoni दुनिया के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ियों में से एक हैं और वो दुनिया के खिलाड़ियों में बेहतरीन अपना पहचान रखते हैं। बेशुमार उनके पास रुतबा है, जिन्होंने अगर कोई बात कह दी तो उसको अगर आप ना सुने तो बहुत ही बड़ी गलती आप कर सकते हैं, क्योंकि वो बहुत अनुभवी हैं। और मैंने इसी बात का ध्यान रखा और महेंद्र सिंह धोनी ने मुझे जितनी भी सलाह दी उन सबको मैंने बहुत ही शानदार तरीके से अपने क्रिकेट में खेल के लाकर खड़ा कर दिया और अपनी बल्लेबाजी में उनसे काफ़ी ज़्यादा मदद दी। और इस मुकाबले में पहले महेंद्र सिंह धोनी से बातचीत भी करी थी, जिसमें उन्होंने मुझे समझाया था और खुशी के कारण आज मैं अपने 26वें मुकाबले पूरा होने के बाद अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय एक दिवसीय शतक लगाने में कामयाब हो पाया, जिसका पूरा का पूरा क्रेडिट अपने गुरु और आदर्श महेंद्र सिंह धोनी को देना चाहता हूं। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि महेंद्र सिंह धोनी जैसा विकेट कीपर बल्लेबाज कप्तान पूरी दुनिया में किसी को मिलेगा या फिर नहीं? इस बात का जवाब हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा और ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।